स्वागत है आप सबका आपके इस प्रिय चैनल पर आज के इस एपिसोड में मैं आप सबको मेश से कन्या रासी के लोगों का सितंबर महिने के प्रथम सब्ताहा का रासी फल बताने जा रहा हूँ साथ ही जरुवत के अनुसार सम्मंदित प्रतिपूलताओं को दूर कनने के उपाय भी बताऊंगा जिनसे बड़ी सरल्ता से तन्मन वह परिवेश में व्याप्त नकारात्म कूरजा तरंगों के कुप्रभावों का निस्कासन हो जाता है सितम्मर्गा पहला सप्ताः विशेश रूप से मिथुराशी वालों के लिए सुखद एवं लावदैग रहेगा करक रासी वालों के लिए वेवाहिक जीवन में विशेश प्रगार्ता आएगी तथा आपसी सहयोग में ब्रध्धी होगी साथ ही विरसव रासी वालों को विशेश रूप से सरकारी कारों में भी सबलता मिलने की सभावना रहेगी बात कर लेते हैं सबसे पहले मेश रासी वाले जातों के लिए इस रासी वाले जातों को सब्ताह की सुरुवात में मांसिक अश्चिर्ता रहेगी किन्तु सप्ताह के बीच में द्रड़ता बढ़ जाएगी। दुरगटना से साबदान रहें। परहित के कार्य करेंगे, किसी दूसरे लोगों के कार्य में आप लगे रहेंगे। पढ़ाई की द्रिश्टी से समय मध्यम है। सप्ताहमें शारिरिक और मानसिक धकान हावी रहेगी। तथा संतान को लेकर चिंतित रहेंगे। काम की भागदोड में परिवार के उत्तम दायत्तु को निभाने में कमी आएगी। दीर्द कालीन निवेश से परिवार और खुद का भविश्य सुरक्षित हो जाएगा। पारिवारिक एवं प्रेम संभंधों में तालमेल बिठाने में सफलता मिलने से सुक्की अनुभूती होगी। मानसिक सांती महसूस करेंगे आप हनुमान चालीसा के पाड़ से प्रत्यकूल प्रभावों से छुटकारा और अनुकूलता में ब्रद्धी होगी। ब्रसव रासी वाले इस रासी वाले लोगों के लिए सप्ताहा के प्रारहम में परिवार के साथ ब्यवपार में भावुक्ता महसूस होगी और मन प्रसन रहेगा। कलपना सक्ती बढ़ेगी। नौकरी ब्यवसाय लाप्रद रहेंगे। अचानक आपको यात्रा करने पर सकती है। बालाजी की किरपा से सप्ताहा के मद्ध में आत्म विश्वास बढ़ेगा। पढ़ने लिखने वाले छात्रों की रूची बढ़ेगी। सरकारी संबंध या काम से लाब मिलेगा। संतान संबंधी मामलों में खर्च बढ़ सकता है आपका। सप्ताहा के अंत में मद्धुर्वानी से खुद का काम करवाने में आप सफलों पाएंगे। प्रत्पूर्ताओं के स्रमन हेतु माता रानी की पूजा आपको वश्य कने चाहिए। अब बारी है मित्वन रासी वाले जात्रों के लिए इस रासी वाले लोगों के लिए सप्ताहा की सुरुवात में विविज छेत्रों में विद्वानों और मित्रों के साथ मुलाकात लाप्रद रहेगी। सुरक्षित भविष्य के लिए सरकारी योजनाओं में निवेश करें लाव रहेगा फिर भी जादा लालच देने वाली योजनाओं से दूर रहना पड़ेगा छात्रों में मस्तिक्स पर थोड़ा कुछ प्रैसर बढ़ सकता है नौकरी या व्यवसाय में सहय कर्मियों का सहयो लुगा आपको charges चोटी यात्रा की योजनाओं आपकी बन सकती है स्री गणेजी की पूझा करने से सारी प्रतिकूल्ताओं का शमन हो सकता है इसलिए गड़ेस बंदना आपको अवश्य करने चाहिए बारी है करक रासी वाले जात्वों के लिए इस रासी वाले व्यक्ति बीते सबतहा व्याकुलता में समय बिताने के बाद अब राहत महसूस करेंगे और परिजनों के साथ प्रसन रहेंगे छोटी यात्रा समभ हो सकती है जीवन साती के प्रती आकर्शन रहेगा सियर वजार आयात निर्यात करने वालों के लिए बहुत अच्छा समय है ये इस सबतहा में आर्थिक छेतर में परिजनों का सहयोग आपको मिलेगा बातचीत की चतुराई से ये किसी भी व्यक्ति से अपना काम निकलवाना जानते हैं सबतहा के अंत में कारे सफल हो जाएगा यदि कोई बाधा आती है तो सिगुलिम पर जल चड़ाने से सब कुछ चीप हो जालेगा बारी है सिंगरासी वाले जातों के लिए इसरासी वाले जातों को आत्म विश्वास सबतहा के प्रारम में बढ़ेगा इनको अपनी संतान और बुज़र्गों की ओर से सुख मिल सकता है कोड कचेरी से जुड़े मामलों में सतरक्ता अवश्यक है इस सबतहा में निने लेने की छमता बढ़ेगी सरकार की ओर से इनको लाव मिलने की संभाव ना है क्रोध पर काबू रखना आपके लिए अतियावश्य इस समय ये लोग सामाजिक कार्यों में हिस्सा ले सकते हैं वाणी की चत्राई से किसी को प्रहावित करने में ये लोग सफलो पाएंगे सिख्षा घरण करने वाले वेक्तियों को अधिक प्रियास करना होगा उपाए के तोर पर आपको नित्य प्रति दिन भगवान सूर को जल देना होगा बात कर लेते हैं कन्याराशी वाले जातवों के लिए इस सप्ता की सुरुआत बहुत लाव देने वाला है घर परिवार में सुख सम्रद्धी आएगी और परिवार में लाव होगा और व्योपार में लाव होगा बात कर लेते हैं कन्या रासी वाले जात्वों के लिए इस रासी वाले लोगों के लिए इस सप्ताह की सुरुआत बहुत लाव देने वाली है घर परिवार में सुख सम्रद्धी आएगी और व्योपार में लाब होगा इस सप्ताह मित्रों के साथ आप कहीं ब्रहमोर पर जा सकते हैं घूम सकते हैं जीवन साथी के साथ सम्मंद प्रकार हो सकते हैं अविबाहितों को भी जीवन साती की तलास में सफलता मिलेगी। इस सप्ता हमें बुजर्गों और मित्रों के सहयोग से लाब मिलेगा। समाज में यसकीर्थी बढ़ने की संभावना है। जीवन साती और संतान की ओर से भी कोई खुश खबरी आपको में सकती है। लेकिन सप्ता के अंत में वाणी पर आपको सयम रखना होगा। साथ ही किसी प्रकार के कागजात पर अक्सताकसर सोच विचार के करने चाहिए। उपाय के तौर पर आपको क्या करना चाहिए। और उपायों की जानकारी पाकर आप खुद लामावित होंगे और उनके उपायों से दूसरों को भी फायदा पहुचाएंगे। इन्ही सब्दों के साथ मैं अपनी वाणी को विराम देता हूँ। जैश्वी राम, जैश्वी बाराजी।